बात करते हैं कोरोना की। कोरोना के मामले लगातार chhattisgarh में बढ़ रहे हैं। chhattisgarh में पंद्रह नए संक्रमित मरीज मिले हैं। दुर्ग में सबसे ज्यादा उन्नीस मरीज मिले हैं।
रायपुर की बात करें तो रायपुर में चार नए मरीज सामने आए हैं और मोहला मानपुरा कांकेर में एक एक केस सामने आया। सोमवार को कुल तीन हजार पांच सौ चौंतीस सैंपल्स की जांच हुई और आज कोरोना के पंद्रह नए मामले सामने आए।
chhattisgarh में लगातार कोरोना पैर पसार रहा है और कहीं ना कहीं ये चिंता का विषय भी है। स्वास्थ्य विभाग भी पूरी तरह से अलर्ट है और कहीं ना कहीं लोगों से भी अपील की जा रही है गाइडलाइंस को फॉलो करने की, जिस तरह से पैर पसार रहा है कोरोना। और एक बार फिर नए पंद्रह नए मरीज chhattisgarh में पाए गए हैं।
chhattisgarh में आज होने वाली विष्णुदेव साय कैबिनेट की बैठक टल गई है। अब ये बैठक बुधवार को होगी।
बुधवार को होने वाली इस बैठक में कई महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा हो सकती है। वहीं कई अहम मुद्दों पर फैसले लिए जाने की भी उम्मीद है। बताया जा रहा है कि विष्णुदेव साय सरकार कल होने वाली कैबिनेट की बैठक में कई अहम मामलों की जांच सी बी आई से करवाने पर फैसला ले सकती है। पिछली बघेल सरकार का कई योजनाओं पर मौजूदा साय सरकार अहम निर्णय ले सकती है, जिसमें पी एम आवास और महतारी वंदन योजना पर निर्णय संभव है। और इस बैठक में पच्चीस जनवरी से पच्चीस मार्च तक प्रदेशवासियों का अयोध्या तीर्थ दर्शन के लिए ले जाने पर फैसले फैसला भी लिया जा सकता है। chhattisgarh के स्वास्थ्य मंत्री श्याम बिहारी जायसवाल पदभार ग्रहण करते ही एक्शन में नजर आए। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि पुरानी फाइलें अब खोलेंगी और दोषी अधिकारी नपेंगे।
उन्होंने कहा कि एक सौ बीस करोड़ के टेंडर में गड़बड़ी पर फाइल मंगवाकर जांच कराएंगे। सी जी एम एस सी में दवाओं की आपूर्ति में सुधार किया जाएगा। और इस मौके पर उन्होंने कहा कि कोई भी निजी अस्पताल आयुष्मान योजना के तहत किसी मरीज का इलाज करने से इनकार नहीं कर सकते। ऐसे अस्पतालों के खिलाफ कार्रवाई होगी। इसके अलावा कहा कि मेडिकल कॉलेजों का निर्माण जल्द ही पूरा किया जाएगा।
हमारे साथ मौजूद है स्वास्थ्य मंत्री श्याम बिहारी जायसवाल जी। श्याम बिहारी जायसवाल जी, आप अस्पतालों को बेहतर करने की बात कह रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर करने की बात कर रहे हैं। एक बड़ी चीज है दवा की जो कमी होती है सरकारी अस्पतालों में, सी जी एम एस सी उसको आपूर्ति करता है। दिक्कत यह है कि ऑर्डर के लिए भेजते समय पर दवाएं नहीं मिल पाती है। आप लगातार उस चीजों की अभी समीक्षा किए होंगे, वो बातें सामने आई होगी, तो इसको कैसे बेहतर करेंगे?
आपको सभी व्यवस्थाएं बेहतर नजर आएंगी। सारी बातों की समीक्षा हो गया है और आज से ही chhattisgarh में जो स्वास्थ्य सुविधाएं हैं तेज रफ्तार के साथ आपको जल्द ही बदला हुआ नजर आएगा।
पिछली सरकार में स्मार्ट कार्ड, आयुष्मान कार्ड में भ्रष्टाचार हुए थे, अनियमितता दिखाई गई थी और करोड़ों रुपए ट्रांसफर कर दिए गए थे। आपके क्षेत्र का अभी मामला है, जिले का मामला है, इसके साथ ही पूरे प्रदेश का मामला, अनुमानित सौ करोड़ रुपए का करीब अनियमितता का मामला उसमें देखा जा रहा था, फाइल दबा दिया गया है।
मुझे तो इस बारे में कोई अभी <clears throat> मेरे जानकारी में विषय नहीं आए हैं। निश्चित रूप से अगर कोई भ्रष्टाचार हुआ है, कोई अनियमितता हुआ है, मेरे संज्ञान में आएगा तो उस पर जांच करवाएंगे, जांच करवाकर कार्रवाई भी करेंगे।
तीन मेडिकल कॉलेज खुले थे पिछली बार, उनका भवन बनना है, स्वीकृति भी हो गई है, लेकिन कहीं ना कहीं लेट लतीफी हो रही है। अब दिक्कत ये है कि बच्चे आ जा रहे हैं पढ़ने में, उनको ट्रेनिंग देने में जो समस्याएं आ रही है, जिला अस्पताल में चल रहा है मेडिकल कॉलेज।
इन तीनों कॉलेज की विस्तृत जानकारी मैंने मंगवाई है, जल्द ही उस पर जानकारी लेकर जो भी उचित होगा वो तत्काल निर्णय लेंगे।
सी जी एम एस सी में घोटाले लगातार सामने आते रहे हैं। अभी हाल ही में एक सौ बीस करोड़ का टेंडर घोटाला जो है वो सामने आ रहा था, सरकार बदली उसके बाद टेंडर निरस्त कर दिया गया था। संज्ञान आपके में, आ, मामले में भी होगा, सी एम से भी उसकी शिकायत हुई है, पी एम तक के आ, शिकायत रिपोर्ट गई है।
देखिए, मेरे संज्ञान में अभी तक कोई ऐसी जानकारी नहीं आई है। यदि मेरे संज्ञान में आएगा तो निश्चित रूप से उसको जांच कराएंगे और जांच कराकर कार्रवाई भी करेंगे।
ये तो, ये थे श्याम बिहारी जायसवाल जी, जिन्होंने कहा कि भ्रष्टाचार पर लगाम लगेगा और कार्रवाई होगी, जो दोषी अधिकारी हैं वो जरूर नपेंगे। कैमरामैन मनीष गीते के साथ आकाश कला, न्यूज़ एटीन रायपुर।
वहीं बीजापुर में पुलिस और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हुई। क्रॉस फायरिंग के दौरान एक बच्चे की जान भी चली गई।
जबकि उसकी मां गोली लगने से घायल हो गई है। मुठभेड़ में दो डी आर जी के जवान भी घायल हुए हैं। फिलहाल इलाके में पुलिस का सर्चिंग अभियान जारी है। तो क्रॉस फायरिंग में बच्ची की जान चली गई, मां घायल बताई जा रही है। छह महीने की यह बच्ची थी जिसकी गोली लगने से मौत हो गई। अब जो है इलाके में सर्चिंग अभियान चल रहा है पुलिस द्वारा। नक्सली मुठभेड़ में बच्ची की मौत हुई, मां घायल हो गई और अब जो है सर्चिंग अभियान चलाया जा रहा है जवानों की ओर से।
जिला बीजापुर के थाना गंगालूर अंतर्गत मुतवेंडी के जंगलों में पुलिस और नक्सली के बीच में मुठभेड़ हुई थी। इस मुठभेड़ के दौरान दो डी आर जी के जवान जो है वो घायल हुए थे और नक्सलियों के क्रॉस फायरिंग में मुतवेंडी गांव के एक नाबालिग बच्चे की मृत्यु होने की एवं उसके मां के गोली लगने से चोट आने की खबर जो है वो प्राप्त हुई है। पीड़ित परिवार की सहायता हेतु तत्काल से मौके पर अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक बीजापुर एवं उनकी टीम जो है वो गई थी और पीड़ित पीड़ित जो महिला जो है उसे उपचार हेतु पुलिस द्वारा अस्पताल भेजा गया है।
दुर्ग में महादेव ऐप के सट्टेबाजों पर पुलिस ने शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। खाई वालों के खिलाफ पुलिस ने एफ आई आर दर्ज की है।
पुलिस ने चार लोगों के खिलाफ केस दर्ज किया और इन लोगों ने तीन युवकों से मारपीट की थी। एस पी से शिकायत के बाद केस दर्ज कर लिया गया है और एक वीडियो भी सामने आया था, आपने देखा होगा। उस वीडियो में महादेव सट्टा ऐप के जो दबंग हैं वो पिटाई करते हुए नजर आए थे। बंधक बनाकर तीन से चार लोगों को पीटा था इन लोगों ने। खाई वालों के लिए ये वीडियो आपके सामने। इसी वीडियो के सामने आने के बाद मामला और भी ज्यादा गंभीर हो गया और दुर्ग में महादेव ऐप के सट्टेबाजों पर पुलिस ने अब शिकंजा कसना भी शुरू कर दिया है। बड़ी ही बेरहमी से पिटाई की थी। खाई वालों के खिलाफ पुलिस ने एफ आई आर दर्ज की। पुलिस ने चार लोगों के खिलाफ केस दर्ज किया। इन लोगों ने तीन युवकों से मारपीट की थी। एस पी से शिकायत के बाद केस दर्ज कर दिया गया। उधर बिलासपुर में अरपा नदी से रेत चोरी रोकने के लिए अब महिलाओं ने कमान संभाली है।
और कड़ाके की सर्दी में यहां महिलाओं के द्वारा गश्त किया जा रहा है। रेत चोरी की शिकायत के बाद महिलाएं पहुंची।
मौजूद है, तो आप लोग अपने अभियान में सफल हो जाएंगे।
लोखंडी की महिलाओं ने इसे रोकने का बीड़ा भी उठाया। महिलाएं रात भर लाठी लेकर गश्त करती नजर आईं। लोखंडी रेत घाट से रेत माफिया देर रात को रेत की चोरी करते हैं। कई बार शिकायत करने के बाद भी किसी तरह की कोई कार्रवाई नहीं हुई और अब महिलाओं ने मोर्चा संभाल लिया।
शिकायत करने के बाद जब प्रशासन ने कोई कार्रवाई नहीं की तो महिलाओं को आगे आना पड़ा और किस तरीके से महिलाएं अब रखवाली कर रही हैं हाथों में लाठियां लेकर, वो आपके सामने।
जितने बड़े बड़े काम किए ये तो अभी चालू किए, इससे पहले और बहुत काम कर चुके हैं।
क्या क्या काम किया आप लोगों ने?
जैसे बेजा कब्जा होता था, बाहर से आते थे माफिया लोग, भूमाफिया लोग, हम उतने बड़े जंगल को बचाए हैं। चालीस हेक्टेयर जो ज़मीन था उसको भूमाफिया लोग बिक्री नामा करते थे और ऐसे खाते थे, उसको जाके हमारे ये संगठन महिलाएं सशक्त महासंघ उसको भी बचाए हैं। एक यहाँ पर डेढ़ एकड़ का ज़मीन था, वो रातों रात बिकने वाले थे। सभी महिलाएं मिलके श्रमदान किए और तालाब बनाए हैं। अभी ऐसे ऐसे बहुत जगह बहुत काम किए हैं। अब इसमें है ये।
खेल मैदान के व्यवसायीकरण के विरोध में खिलाड़ियों ने रायपुर में रैली निकाली और ये खिलाड़ी रामलीला मैदान में लगने वाले खादी ग्राम उद्योग मेले का विरोध करते हुए नजर आए।
खिलाड़ियों का कहना है कि खेलों की अनदेखी करके निगम खेल मैदान का व्यवसायीकरण कर रहा है। कई खिलाड़ियों के हाथों में तख्ती लेकर रैलियां निकाली गई। खिलाड़ियों ने बीच सड़क पर फुटबॉल खेलकर अपना विरोध जताया। बिलासपुर के चार क्रिकेट खिलाड़ियों का रणजी ट्रॉफी के लिए चयन हुआ है। सीके नायडू ट्रॉफी के लिए chhattisgarh राज्य की क्रिकेट टीम की कप्तानी मयंक यादव को मिली है,
जबकि रणजी ट्रॉफी के लिए वासुदेव बरेठ को कप्तान बनाया गया। chhattisgarh की रणजी टीम के लिए कुल साठ खिलाड़ियों का चयन हुआ है, जिनमें से बिलासपुर जिले से चार खिलाड़ी शामिल हैं, जिसमें वासुदेव बरेठ, मयंक यादव, दीपक सिंह बघेल और शनि पांडे शामिल हैं।
तो सीके नायडू ट्रॉफी के लिए chhattisgarh राज्य की क्रिकेट टीम की कप्तानी मयंक यादव को मिली है और रणजी ट्रॉफी के लिए वासुदेव बरेठ को कप्तान बनाया गया,
Balrampur में तातापानी महोत्सव की तैयारी अब शुरू हो चुकी है। जिला प्रशासन ने महोत्सव की तैयारियां तेज कर दी और इसी कड़ी में आज कलेक्टर और जिला पंचायत सी ई ओ ने कल अधिकारियों की बैठक भी ली थी।
जिसमें महोत्सव की तैयारियां लगातार जारी हैं और महोत्सव की जिम्मेदारियां अधिकारियों को दी गई। गौरतलब है कि मकर संक्रांति के मौके पर तीन दिनों तक तातापानी महोत्सव का आयोजन किया जाता है और इस महोत्सव में सी एम विष्णुदेव साय के साथ उनके कैबिनेट के कई मंत्री और विधायक शामिल होंगे।
आखिरी में जो है बदलना पड़े वो कोई मजा नहीं आएगा। आखिरी में जो है बदलना पड़े वो कोई मजा नहीं आएगा।
हम्म अयोध्या के राम मंदिर के लिए भगवान राम की मूर्ति का चयन कर दिया गया है। सूत्रों के मुताबिक मैसूर के रहने वाले अरुण योगीराज द्वारा बनाई गई मूर्ति का चयन किया गया।
ललाट से पैर तक की मूर्ति की लंबाई इक्यावन इंच है और इस मूर्ति में श्रद्धालुओं को भगवान राम के पांच साल के बाल रूप के दर्शन होंगे। बाकी अन्य दो मूर्ति जिनका चयन नहीं हो सका उन्हें भी मंदिर परिसर में ही रखा जाएगा।
जिस मूर्ति का चयन किया गया है उसे ही बाईस जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा के दिन मंदिर में स्थापित किया जाएगा गर्भगृह में। केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी ने भी एक्स पर किए गए पोस्ट में मूर्ति के चयन की जानकारी दी।
ये ट्वीट आप देख रहे हैं केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी द्वारा किया गया है। उन्होंने लिखा है कि जहां राम है वहां हनुमान है। अयोध्या में भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा के लिए मूर्ति का चयन फाइनल हो गया है। हमारे देश के सुप्रसिद्ध मूर्तिकार हमारे गौरव अरुण योगीराज के द्वारा बनाई गई भगवान राम की मूर्ति अयोध्या में स्थापित की जाएगी। ये राम हनुमान के अटूट रिश्ते का एक और उदाहरण है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि हनुमान की भूमि कर्नाटक से रामलला के लिए ये एक महत्वपूर्ण सेवा है। केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी द्वारा ये ट्वीट किया गया। और अब बात होगी क्रिकेट में सट्टे की। खोलेंगे उनका कच्चा चिट्ठा, आपको दिखाएंगे कि कैसे पुलिस ने उन पर शिकंजा कसा।
वो खिलाते थे ऑनलाइन सट्टा, बैटिंग ऐप के जरिए चलता था खेल। चार आरोपियों को पुलिस ने भेजा जेल, हजारों रुपयों और मोबाइल जब्त। वो बड़े शातिर थे, दोस्तों ने मिलकर बनाई थी योजना ऑनलाइन सट्टा खिलाने की। चार दोस्त मिले और शुरू कर दिया सट्टे का धंधा। सट्टे के लिए चुना गया क्रिकेट का खेल और फिर शुरू हो गया सट्टे का कारोबार। मोबाइल के जरिए खेल पर सट्टा लगने लगा, रुपए इधर से उधर होने लगे, लेकिन फिर सामने आया मुखबिर और हो गया गंदे खेल का खुलासा। पुलिस की गिरफ्त में आया मुख्य आरोपी बैटिंग ऐप के जरिए लाखों रुपए का ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करता था। मामला राजनांदगांव शहर के चिखली पुलिस चौकी क्षेत्र का है, जहां चार दोस्तों ने बैटिंग ऐप के जरिए क्रिकेट मैच में सट्टे का खेल शुरू किया। क्रिकेट मैच में ऑनलाइन सट्टे के इस कारोबार की सूचना पुलिस को मुखबिर से मिली। मुखबिर ने बताया कि राजनांदगांव शहर के बजरंगपुर नवागांव वार्ड निवासी लीलाराम वर्मा अपने दोस्तों के साथ मिलकर मोबाइल फोन से क्रिकेट मैच में ऑनलाइन सट्टा खिला रहा है। सूचना पर चिखली पुलिस चौकी की टीम ने लीलाधर वर्मा के घर के सामने दबिश दी और आरोपी लीलाधर वर्मा को गिरफ्तार किया। पूछताछ करने पर आरोपी ने अपने दोस्त धीरज साहू, सचिन साहू, धर्मेंद्र साहू के साथ मिलकर छह माह पूर्व से ऐप के जरिए क्रिकेट मैच में रुपए पैसों का दाम लगाकर सट्टा खेलना स्वीकार किया, जिस पर आरोपी लीलाधर वर्मा सहित उसके साथियों से चार हजार रुपए नकद और पांच मोबाइल फोन जब्त किए गए।
चौकी चिखली क्षेत्र में ग्राम नवा गांव के रहने वाले चार व्यक्तियों के पास से पाँच नग मोबाइल और चार हज़ार रुपये ऑनलाइन बैटिंग ऐप खेलने और खिलाने की सूचना मिली थी, जिस पर से चार व्यक्तियों को गिरफ्तार किया गया है और अजमानती मामला होने से इन्हें न्यायालय में पेश किया गया और वहाँ से इन्हें न्यायिक रिमांड पर भेज दिया गया है।
ऑनलाइन सट्टा खिलाने के मामले को लेकर पुलिस लगातार सक्रिय है और मुखबिर की सूचना पर कार्रवाई भी की जा रही है। चिखली पुलिस चौकी क्षेत्र में ऑनलाइन सट्टे के इस मामले में चार आरोपियों की गिरफ्तारी के बाद अन्य सटोरियों में हड़कंप मचा है। राकेश यादव, न्यूज़ अठारह, राजनांदगांव।
उधर अंबिकापुर में भालू के हमले से लोग परेशान हैं। तेरह साल के बच्चे पर भालू ने हमला कर दिया। दूध ले जा रहा था बच्चा, तभी भालू ने उस पर हमला बोल दिया।
नर्सरी के चौकीदार ने भालू को खदेड़ा। भालू के हमले से बच्चा गंभीर रूप से घायल बताया जा रहा है। मेडिकल कॉलेज अस्पताल में फिलहाल बच्चे का इलाज चल रहा है। मैनपाट वन परिक्षेत्र के डांड केसरा का यह पूरा मामला है।
अधिक जानकारी के लिए बातचीत करेंगे, श्रवण महंत हमारे साथ जुड़े हुए हैं। श्रवण, क्या कुछ और जानकारी है? भालू का आतंक लगातार जारी, वन अमला क्या कर रहा है?
देखिए, ये जो पूरा मामला है ये वन परिक्षेत्र मैनपाट के डाकेसरा का है। वहां पर जो सुबह सुबह है वो तेरह वर्षीय जो बालक है वो दूध लेने मड़ई जा रहा था, तभी अचानक भालू से उसका आमना सामना हो गया और भालू उस पर हमला किया और चीख पुकार सुनकर वहीं पास में वन विभाग के नर्सरी में जो चौकीदार था वो उसकी चीख पुकार सुनकर वहां उसके पास पहुंचा और उसके जो उसने भालू पर हमला किया और उसके जो मदद से भालू वहां से भागा है और तब जाके बात जान बच सकी है। तो कुल मिला के ये है कि वो जो चौकीदार था उसकी साहस के वजह से ही उस बच्चे की जान बच सकी है। फिलहाल ग्रामीणों की मदद से उसे प्राथमिक उपचार के लिए मैनपाट के अस्पताल में लाया गया, जिसके बाद मेडिकल कॉलेज रिफर कर दिया गया है, जहां बच्चे की हालत अभी सही है। जी।
जी ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया। और इसी के साथ ही फिलहाल के लिए chhattisgarh के बुलेटिन में इतना ही।
खबरें लगातार जारी है। नमस्कार।